नमस्कार, स्वागत है आपका भारत की कला और संस्कृति से जुड़े एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे भारत की एक लोकप्रिय कला के बारे में जिसका नाम है रंगोली। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। त्योहारों में घर को खूबसूरत सजाना हो या फिर पूजा पाठ का अवसर हो, भारत की यह प्राचीन कला हर अवसर में खुशियों और प्रेम भावना के रंग भर देती है। रंगोली एक संस्कृत शब्द है। रंगोली को अल्पना भी कहा जाता है। अल्पना शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के आलेपना शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है लेपन करना। रंगोली को भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से बुलाया जाता है, जैसे कि उत्तर प्रदेश में इसको चौक पूरना कहते हैं, राजस्थान में मांडना, बंगाल में अल्पना, महाराष्ट्र में रंगोली, कर्नाटक में रंगावली, तमिलनाडु में कोलम, उत्तराखंड में एपण, आंध्र प्रदेश में मृगु या मृगुलु, केरला में कोलम और बिहार में अरिपन। भारतीय संस्कृति में यह माना जाता है कि अतिथि देवो भवा, यानी कि मेहमान भगवान का रूप है, और रंगोली हमारी भारतीय संस्कृति की वह कला है जो इस बात को सही मायने में दर्शाती है। अतिथि सत्कार, प्रेम भाव और धार्मिक आस्था का संगम है रंगोली। रंगोली तो हम सबने देखी है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले rangoli banana किसने शुरू किया? रंगोली के इतिहास से जुड़ी कई मान्यताएं हैं, जिनमें से एक यह है कि माता लोपमुद्रा, जो कि ऋषि अगस्त्य की पत्नी थी और जिन्होंने ऋग्वेद के दो हिस्सों को भी लिखा है। हजारों वर्ष पूर्व माता लोपमुद्रा ऋषि अगस्त्य के साथ भगवान की पूजा प्रार्थना करते समय यज्ञ कुंड को और पूजा के स्थान को पवित्र और सजाने के लिए रंगोली बनाया करती थी, जिसको बनाने के लिए उन्होंने पंच तत्व यानी कि अग्नि, धरती, जल, आकाश और वायु से पांच मुख्य रंग लेने में वो सक्षम हुई। यह पांच मुख्य रंग थे नीला जो कि आकाश से, हरा जल से, लाल अग्नि से, सफेद हवा से और काला मिट्टी यानी कि धरती से। और रंगोली के कुछ अन्य रंगों को उन्होंने फूलों, दालों, मसालों, चावल और आटे जैसी प्राकृतिक चीजों का इस्तेमाल करके बनाया, जिसे आज भी भारतवर्ष में बनाया जाता है। रंग बिरंगी रंगोली को बनाने के लिए विभिन्न रंगों का इस्तेमाल किया जाता है। प्राकृतिक रूप से रंगोली को आटा, हल्दी, सिंदूर, रोली, फूलों, मिट्टी, फलों के रस से बनाया जाता है और साथ ही आजकल विभिन्न सिंथेटिक डाइज का इस्तेमाल करके भी विभिन्न रंगों को बनाया जाता है। रंगोली में विभिन्न आकार और आकृतियां बनाई जाती हैं, जैसे कि ज्योमेट्रिकल शेप्स में सर्कल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल और जैसे कि फूल, पत्ते, पशु पक्षी और विभिन्न देवी देवताओं को दर्शाया जाता है। विभिन्न रंगों के प्रयोग और विभिन्न आकारों, डिजाइन और पैटर्न के इस्तेमाल से रंगोली बेहद खूबसूरत और अट्रैक्टिव नजर आती है। रंगोली को केवल घर की सजावट मात्र के लिए ही नहीं, बल्कि ऐसा माना जाता है कि रंगोली के विभिन्न आकार जैसे कि गोलाकार, चकोर और इसकी विभिन्न आकृतियां घर के बाहर से आने वाली नेगेटिव एनर्जी को घर के बाहर ही रोककर घर की पॉजिटिव एनर्जी को बाहर नहीं जाने देती और इसीलिए घर में खुशियां और समृद्धि बनी रहती है। रंगोली एक ऐसी Art है जिसे बनाने से हमारा दिमाग सक्रिय होता है, हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है और साथ ही हमारा मेंटल डेवलपमेंट होता है। रंगोली को हाथों की उंगलियों और अंगूठे को मिलाकर बनाया जाता है, जो ज्ञान मुद्रा बनाते हैं और जो हमारे ब्रेन के लिए बेहद लाभकारी होते हैं। उंगलियों को आपस में दबाने से एक्यूप्रेशर के लिहाज से भी रंगोली बनाना बेहद फायदेमंद है, जो हमें हाई ब्लड प्रेशर से बचाती है। तरह तरह के रंगों से रंगी रंग बिरंगी रंगोली हमारे दिल और दिमाग को रिलैक्स और घर के वातावरण को शुद्ध और मनोहारी बनाती है।
और
आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि भारत की यह प्राचीन कला वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल है, जिसमें भारत के यू पी राज्य के मिर्जापुर के स्कूली बच्चों द्वारा बनाई गई राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर बनी रंगोली है, जिसका साइज उनतीस हज़ार एक सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर है। रंगोली रंगों के जरिए अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की एक खूबसूरत कला है। तो कैसा लगा आपको इस खूबसूरत कला के बारे में जानकर? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो या इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भारत की खूबसूरत कलाओं और संस्कृति के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay safe, stay connected and thank you for watching.